आप सभी को मालूम है कि इस प्लेटफॉर्म पे घटना चक्र पॉलिटी की एक सीरीज स्टार्ट हुई है जिसमें हम लोगोंने कुछ चैप्टर्स कर लिये हैं और आज हम लोग नेक्स चैप्टर करने वाले हैं राज की नीति निर्देशक तत्व हैं उनका उलेख कहां पर ह नर्सट्य में यह अमछ्र पत्र चैकल 36 से 51 अर जिया है तो आयर्लेंड के सम्मेधान से इसको अडॉप्ट किया गया थिक के सारी सारी अपैले छी कंदू कहां में किन चीजि़ों डॉप्ट कहुत है तो यह घिंचे कास asi कि ग्यारत आप्यचता है इसकी विशेशता है सबसे पहली विशेश्ता है कि आ सकता है। ﷻ नियायले के द्वारे यह लागू नहीं किया जा सकता है। नीटि निदेशक तक्त्त्त्तों की सिधान्थ में ऐसा नहीं। दूसरे का है किशावषन के लिए आधार बूत है। इसका क्या मतलब है कि राज जब विधी बनाएगा तो नीति निर्देशक तत्व में जोगी चीज़ दी गए उनको लागू करन राज्य का करता भी होगा मतलब विधी बनाने से पहले नीति निर्देशक तत्वों को देखेगा और उसको जो भी चीज़ी सही लगेंगी विधी बनाने के टाइम में उसमें उसको शामिल कर लेगा ठीक है तीसरा क्या है कल्यानकारी राज्य की संकल्पना का समावेश ठीक है इसका क्या उद्देश है इसका उद्देश है समाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र की इस्थापना ठीक तो अगर यह क्वेस्टन पूछा जाए कि कि किस प्रकार की राज्य की संकल्पना है नीति अनुदेश प्रपत्र को भारतिय सम्विधान में DPSP के रूप में शामिल किया गया है इसका ये मतलब है कि देखो जब 1935 अधिनियम में जब 1935 का अधिनियम था तो ब्रिटिश सरकार भारत के गवर्नर जनरल और प्रांतों के गवर्नरों को एक प्रपत्र जारी करती थी और में DPSP के रूप में ठीक है तो ये हो गई इसकी विशेष्टा अब आर्टिकल पर बात कर लेते हैं तो सबसे पहले अनुच्छे 36 अनुच्छे 36 क्या कहता है राजी की परिभाशा हम लोग जब मूल अधिकार पढ़ रहे थे तो उसमें हम लोगों को एक आर्टिकल पढ़ के भीतर जितने भी इस्थानी और अन्य प्राधिकरण है वो सब किसके अंतर कताते हैं आर्टिकल ट्वल ठीक और आर्टिकल 36 क्या कहता है आर्टिकल 36 ये कहता है कि राज की वही परिभाशा होगी जो भाग तीन और अनुच्छे 12 में दिया गया है ठीक है तो मतलब आर्ट ये नहीं होगा लेकिन विधी बनाने के लिए इन तत्वों को लागू करने राज्य का करता भी होगा तो जो उपर हमने विशेष्टाएं पड़ी थी वही इसका आर्टिकल 37 है 38 क्या कहता है 38 कहता है कि लोग कल्यान की अभिवरिधी के लिए समाजिक व्यवस्ता मतलब रा समान रूप से अजीविका दी जाए और भौतिक संसाधनों का नियाय पूर्ण वित्रण किया जाए मतलब जो भी भौतिक संसाधन उपलब्ध है उसको इस प्रकार से वित्रिद किया जाए कि सभी को नियाय मिले ठीक है नियाय पूर्ण वित्रण हो ठीक आर्टिकल 40 क्या क जाना चाहिए ठीक आर्टिकल 40 क्या कहता है आर्टिकल 40 कहता है ग्राम पंचायतों का गठन करने की बात आर्टिकल 41 क्या कहता है कुछ दशाओं में काम सिक्षा और लोग सहायता पाने का जो अधिकार रगते हैं उनको कौन यह सारी चीज़े प्रवाइट कराएगा राज प् आर्टिकल 42 क्या कहता है कि काम की न्याय संगत मानवोजित दशाओं का और प्रसूति साहता मतलब की देखिए पहले जैसे होता था ब्रिटिशर्स के टाइम पे कि काम के गंटे डिसाइड नहीं होते थे लोग 18-18 गंटे भी काम करते थे और सैलरी भी उनको बहुत अच्छ समय पढ़ने पर जिसको भी प्रसूति की साहता की जरूरत हो उसको उपलब्द करा है ठीक यह था 42 अब आर्टिकल 43 क्या कहता है कर्मकारों को उचित प्रवंधन और कुटी रुद्द्यों को प्रोच साहन ठीक है जो भी कर्मकारे हैं उनको उचित प्रवंधन देना है और कुटी रुद्द्यों को बढ़ावा देना है ठीक नेक्स्ट 44 44 क्या है समान नागरिक सहिता समान नागरिक सहिता का मतलब वही सबके लिए समान कानूर और यह कहां पर लागू है एक मात्र भारत का ऐसा राज है गोवा ठीक है अब आर्टिकल 45 क्या कहता है कि 0-6 वर्ष त वर्ग है उनको सिक्षा आर्थिखित इसमें व्रिद्धी का प्रयास कौन करेगा राज करेगा आर्टिकल 47 क्या कहता है कि जो भी नागरिक है राज के उनके पोशाहार इस्तर को अच्छा करना जीवन इस्तर को उंचा करना और लोग स्वास्त में सुधार करना राज का करत जादा हो ठीक है पशुपालयनगर होगा ठीक है तो उससे भी कई सारी चीजे बनाई जाएंगी तो इससे हम अपने देश में या अपने राज में क्या कर सकते हैं गरीबी और भुकमरी को कम कर सकते हैं तो यह भी किसका करतव है राज का 48 का क्या कहता है पर्यावरन पर्यावरन संव larva और जो भी one और वनच्रेज win इसा करना भी राज का करता दाग कं तो इसके बाद ऐस आर्ट्रिकल फॉर्ट्य मौहत्यव के ज़ो इस्थान है त hire जो समारक है कि स्मारख है और वस्टू है जो राश्ट्रि महत्यव के आं उनको राज्ज को करना भी नाए रखो 51 का यह क्या कहता है यह मूल कर्तवियों की बात करता है ठीक है मूल कर्तवियों को भी हम लोग डिटेल से next class में पढ़ेंगे तो यह था हमारा 36 से लेके 51 ठीक है 36 से लेके 51 का तक हम लोगों ने देख लिया इसके लावत दो और हैं दो और कौन से हैं एक है 350 का का यह क्या बताता है यह बताता है कि जो सिक्षा है प्रात्मिक स्तर पर वो मात्र भाशा में देना है ठीक है और 351 क्या बताता है आर्टिकल हिंदी को प्रोचाहन देना है ठीक है तो यह था हमारा नीति निर्देशक सिध्धान तो हम लोगों ने मूला दिकार देख लिए नीतिन रिदेशक सिध्धान देख लिए अब हम इसमें अंतर देखते हैं ठीक है तो मौली का दिकार और नीतिन रिदेशक सिध्धान में अंतर मौली का दिकार USA से लिए गया है नीतिन रिदेशक सिध्धान भाग चार से मौली का दिकार भाग लागू करने के लिए किसी नियम किसी विधान की जरुरत नहीं है लेकिन नितिनिदेशक तत्व के लिए एक कानून की विधान की अवशक्ता है और यह राज्यक करता है ठीक है मौलिक अदिकार हमें खुदी प्राप्त हैं लेकिन नितिनिदेशक तत्व हमें तभी प्राप् है कि 30 को हुआ था BPSC का एक्जैम और 1 को हुआ था राजिस्थान PSC का एक्जैम तो उसके कुछ questions हम लोग discuss कर लेते हैं जो कि quality गया थे ठीक है तो इसके देखिए यह वाला हो जाएगा ठीक है नेक्स देखिए भारतिय समविधान सभा के संबंद में निम्लांकित कतनों पर विचार करिए पहला स्टेट्मेंट है समविधान सभा का अंतिमधिवेशन 24 जनवरी 1950 को हुआ था सही है और दूसरा इस अंतिमधिवेशन में डॉक्टर राजिंत प्रशाद भारत के राश्टपती पदपर विधिवत निर्वाचित गोशित किये गए थे ठीक दूसरा भी सही है तो देखिए यह हम लोग को जो जिस भी एक्जाम के लिए प्रिपेर कर रहे हैं उन सब चीज में आपको फायदा होगा ठीक है नेक्स्ट क्वेस्टन देखिए पूछ रहा है कि समविधान की निमनांकित में से कौन सी अनुसूची पहले समविधानिक संशोधन द्वारा जोड़ी गई लेकिन आप लोगों को मैं एक और चीज़ बताना चाहूंगी कि जब भी आप लोग क्वेस्टन सॉल्फ किया करिए इसपेशली आर्टिकल डीपी इसब से रिलेटेड तो जो और भी अनुच्छे दिये हूं उनको भी एकबर देख लिए करिए क्या पता आपके एक्जाम म देख लिया करिया ठीक है अब देखिए नेक्स्ट क्वेस्टन क्या है कि कौन से मुकदमे में सम्विधान के मूल धाचे का सिद्दान प्रतिपार्यत किया था तो यह भी हम लोगों ने देखा था किसमें केश्वनन भार्थ अब यह तो आंसर हो गया अब थोड़ा साब क् पूछा शबीbas prisons देख लेना वर गोलख नात्स वाल गेस्देख लेना है डैट के साथ क्योंकि में हमलों को किड़्ए पूछ जाएगा थे नेक्स चलते हैं यह वहलत वोग्वेस्टन्व więc कि किस अधिवेशन में सबसे पहले रसताव पारित किये घये था तो औह और कारा दिखिया चीजा नहीं है उसके बाद इधर देखिए 131 इसमें कहए कि मौली का दिकारों को कहां से लिए अभी मैं ने डिसकस किया है जब मैं डिफ्रेंस बता रहे थी तो मैंने बताया कि यू ऐसे से लिए गया है ठीक अब आप लोग को क्या करना है आप लोग को यह काम करना है कि आप लोग को यह देखना पड़ेगा कि कैनेडा से क्या के लिया गया है ठीक कौन कौन से विचारों को कैनेडा से लिया गया है कौन कौन से विचारों को आयरलेंड से लिया गया है कौन कौन से क्यूंकि सिर् भी होगा और हर एक option पे आपकी command हो जाएगी ठीक है जिससे माल लिजे next topic next किसी exam में आपसे पूछ लिये जाए कुछ ऐसा विचार दे दिये जाए जो Ireland से लिया गया हो ठीक है जैसे अभी हम लोगों ने क्या डिसकस किया अभी हम लोगों ने डिसकस किया नीति निर्देशक् तो थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश करिए फिर यह वाला question देखिए 134 इसमें क्या कह रहा है इसमें कह रहा है कि पांच में अनुसूची के विशिष्ट शमू के लोगों किसके किस संबंदित है तो हम लोगों ने देखा कि अनुसूची जन जाती अब इसमें आपको यह द कॉन cabinet mission के सदस से नहीं है तो मैंने कहा था कि आप लोगों के नाम होंगे और एक option कोई ऐसा होगा जिसमें तोड़ा different नाम होगा ठीक है जैसे इसमें आंसर क्या होगा इसमें आंसर आप लोग कमेंट करके बताईएगा ठीक है तो आप देख सकते हैं कि अभी हम लोगों ने सिर्फ शैद 12 वरे lecture किये हैं तो उसमें आपको इतने सारे question मिल गए ठीक है तो आप लोग इमांदारी से lecture को देखिए ठीक है चीजों को याद करिए और question practice करिए ठीक है thank you